हे दोस्तो समझो अगर आप एक सेल्समेन हो जो घरगर जा के अपना प्रोड़क्ट लोगों को बेचता है तो ये टफ जोब करते हैं यूजूली आपको तीन टाइप के लोग मिलेंगे पहले जिने सेल्स की दुनिया में हार्ड कस्टमर्स बोला जाता है ये वो लोग होते हैं जो अपने current product service से खुश होते है या ऐसे लोग होते हैं जो आपका product खरीदे में जरा भाड इंटरस्टेट नहीं होते जो सिधा नहीं बोलके दरोजा बंद कर देते हैं बीना आपकी बात सुनें अब ऐसे लोग वो product बेशना अच्छे से अच्छे salesman के लिए बहुत मुश्किल होता है और main bet यह है कि ऐसे ही type के लोग maximum होते हैं दुनिया में फिर आते हैं medium level customers यह ऐसे लोग होते हैं जो अपने current product से खुश तो नहीं रहते बट उन्हें अपने current product से कोई problem भी नहीं रहती ऐसे लोग normally कम होते हैं पर इन्हें एक अच्छा salesman effort के साथ अपनी skills का use करते हुए product बेच सकता है क्योंकि यह लोग आपकी बात सुनने के लिए तयार होते हैं और last type होता है easy consumers का यह ऐसे लोग होते हैं जो अपने current product से खुश नहीं रहते यह ऐसे लोग जो better alternative पर switch करने के लिए खुद ही ready होते हैं पर time ना मिलने की वज़ा से यह ऐसे कोई reasons की वज़ा से अभी तक switch नहीं कर पाए होते हैं यह लोग सबसे ज़्यादा rare और कम होते हैं जो बहुत मुश्किल से मिलते हैं लेकिन अच्छी बात यह है कि एक salesman कितना भी खराब क्यों न हो कितना भी नया और कम skills वाला हो फिर भी वो इन्हें अपना product आराम से बेच सकता है बहुत चों लोगों को लगता है कि कामियाब salesperson या businessman बनने के लिए यह बहुत ज़रूरी है कि आपकी selling skill बहुत अच्छी हो और बिना अच्छी sales skill के आप कुछ भी नहीं बेच सकते वैल यह बात सज भी है और नहीं भी हाँ आपकी skills बहुत matter करेगी लेकिन जो चीज उससे भी जादा matter करेगी वो है एक principle को follow करना जिसे बोलते हैं the law of average जो यही बोलता है कि जैसे जैसे आपकी actions की frequencies बढ़ेगी वैसे वैसे आपके results भी बढ़ेंगे example हाँ यह हो सकता है जब आप 5 लोगों से मिलो तो उनमें से सब के सब आपको hard level customers मिले जो बीना आपकी बात सुने आपको turn down कर दे लेकिन अगर आप 10 लोगों से पूछोगे तो आपको एक सुनने वाला medium level customer तो मिल ही जाएगा और अगर आप 10 के बज़ाए 100 लोगों से पूछोगे तो पक्का आपको एक या उससे ज़ादा easy customers मिल ही जाएंगे जो आपसे पका आपका product खरीदेंगे मतलब skill से भी ज़रूरी जो चीज आपको success देगी वो है law of average को समझते हुए actions लेते रहना example Richard की पहली job एक salesman की थी जो पूरी commission के उपर based थी मतलब वो उतने ही पैसे कमा सकते थे जितना सामन वो हर दिन बेच पाते लेकिन अच्छी बात ये थी कि उन्हें उनकी company से बहुत powerful training मिली थी जिसमें उन्हे law of average के बारे में भी बहुत अच्छे से सिखाया गया था so training खताम होने के बाद जब पहला दिन आया काम का तब उन्होंने एक बहुत बड़ी building में जाके वहाँ से start करने का decision लिया उन्हें कई घंटे निकाल दिये वहाँ एक एक घर पे जाते हुए जिसे धीरे धीरे उनकी उम्मीद खतम होने लगी और वो सोचने लगे कि law of average सब बकवास है और main चीज होती है area के लोग कितना पैसा कमाते हैं और ऐसे ही अलग अलग चीजे matter करती है सो तब उन्हेंने decide कि ठीक है मैं अभी हर बचे हुए घर पे जाऊंगा try करूंगा बस इसलिए ताकि law of average को गलत प्रूफ कर सकूँ और सब को बता सकूँ कि ऐसा कुछ नहीं होता law of average बकवास है सो ऐसा सोचने के बाद उन्हें हर एक room try कर लिया लेकिन जैसे ही वो last के तीन rooms पे पहुँचे guess what वहाँ तीनों के तीनों उन्हें easy consumers मिले जो अपने current product से खुश नहीं थे और बस कैसे भी जल्दी switch करना चाहते थे रिचर्ड तब बहुत खुश हुए और उन्हें समझ आया कि हाँ law of average सच में काम करता है अब अगर आप यह सूच रहे हो कि मैं salesman की बात या यह सरी चीज़ें आपको क्यों बता रहा हूँ आप तो शायद salesman हो भी नहीं तो इसका reason है because law of average का use बस selling में ही नहीं बलकि life के हर एक aspect में success मिलने के लिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि यगीन करो life में maximum times आपको hard rejections ही मिलेंगे उन hard customers की तरह और कभी-कभी बीच में आपको medium opportunities मिलेगी जिसमें आप अपनी skill का use करके शायद कुछ अच्छा कर पाओगे फाइदा उठा पाओगे लेकिन बस कुछ खास rare time ऐसे आएंगे जब आपके सामने बहुत बड़ी opportunities आएगी जो आपको easily मिल भी सकेगी और huge success भी देगी एक ही बार में लेकिन इस बड़ी opportunities को अपने सामने लाके खड़ा करने के लिए जो एक चीज करते रहना बहुत जरूरी है वो है actions लेते रहना massive actions लेते रहना क्योंकि तभी एक न एक बार आपको बड़ी opportunities मिल पाएगी वो success मिल पाएगी फिर चाहे वो life की कोई भी चीज हो example अगर आपको एक अच्छा life partner चाहिए तो actions लेते रहो अलग-अलग लोगों से मिलो बात करो जितना ज़ादा लोगों से मिलोगे बात करोगे उतना ज़ादा आपके chance बढ़ेंगे जोब चाहिए तो सर्च करो अलग-अलग जगा जाओ जितना ज़ादा जगा हो सके अपलाए करो probability एक ना एक बार आपको success जरूर देगी ही देगी और सबसे अच्छी बात जितना ज़ादा आप actions लेते रहोगे उतना ज़ादा आपकी skills भी उस चीज में और अच्छी होती जाएगी जो in return आपकी probability of success को और बढ़ा देगी Jim Rohn एक famous author है वो बोलते है कि अगर कोई इंसान 10 लोगों से बात करके उनमें से 9 लोगों को अपना product बेच सकता है और मैं 10 से बात करके बस एक को बेच सकता हूँ तो भी मैं उस super salesman को हरा दूँगा और अगर आप यह सोच रहों कि मैं यह कैसे कर पाऊँगा तो answer बहुत simple है जहां ओ आदमी 10 से बात करके 9 को अपना customer बनाएगा वही मैं 10 के बजाए 100 लोगों से बात करूँगा और उनमें से 10 को अपना customer बनाऊँगा उसे हराते हुए ऐसे ही action related thinking आपकी भी होनी चाहिए 4 degrees of action ओथो बुलते हैं कि आप life को 4 तरीकों से बिता सकते हो पहला कुछ नहीं करके मतलब बिना कोई action लिए अपने precious time को खतम कर सकते हो दूसरा retreat करके मतलब जो करना चाहिए उसे avoid कर सकते हो दूसरी opposite चीज़े करते हुए complain करते हुए तीसरा आप normal action ले सकते हो जैसा जादतर लोग लेते हैं comfort zone में बैठे हुए या फिर fourth आप massive actions ले सकते हो अपने goals को पूरा करने के लिए जो eventually आपको massive success देगा life में आपके सारे goals को पूरा करते हुए example रिचर्ड अगर training लेने के बाद कुछ नहीं करते या retreat कर लेते ये बोलते हुए कि यहाँ उनके potential customers नहीं होंगे सब कंजूस है या normal इंसान की तरह बस 10-20 घर पे try करते और हार मन जाते तो उन्हें success नहीं मिलती उन्हें success मिली क्योंकि उन्होंने massive actions लिए उन्होंने hundreds of घर पे जाके rejection face करी तभी जाके वो अपने goals को पूरा कर पाए similarly आप मेरे वीडियो से कितनी भी अच्छी और नहीं बाते क्यों न सीख लो अगर आप उन्हें real life में apply ही नहीं करोगे actions नहीं लोगे तो इचीज आपको success नहीं देगी इसलिए make sure आप बातों को सीखते हुए उसे use भी करो और massive actions भी लो क्योंकि यही सबसे main चीज है अभी book से हट के एक बात आपको ये तो समझ आ गया होगा कि selling और success skill के साथ-साथ number का game भी है मतलब जितने ज़्यदा लोगों को आपका product के service के बारे में पता चलेगा उतना ज़्यदा chance है कि आपका product बिकेगा और अच्छी बात यह है कि आज internet के इस दुनिया में ज़्यदा लोगों तक पहुचना easy है एक smart तरीका जिससे हम ज़्यदा लोगों तक reach कर सकते हैं ज़्यदा sell करने के लिए वो है Google से मतलब Google search के first page पे आके सो अगर आपका business है और आप चाहते हो कि आपको अभी मिल रहे customers से ज़्यदा customers मिले Google के help से तो यह आपको एक well-known company AdTube India से करा के मिल सकता है वो आपके product या service को Google के first page पे लाके देंगे जिससे आपको exposure मिलेगा और ज़्यदा customers भी और अगर नहीं ला पाए तो money back guarantee मैंने नीचे description में phone number detail दी है जिसे जाके आप inquiry कर सकते हो Now to end यह बाते मैंने आपको 10x rule by Grand Carden इस book से बताई है अगर आपको यह book खरीद नहीं है तो इसकी link मैंने description में दी है और अगर आपको इस book की free audiobook चाहिए तो इसकी link में मैंने description में दी है जो मेरे website के तुरू जाती है अगर आप मेरे videos को कभी miss नहीं करना चाहते तो आप subscribe करने के बाद bell icon पर ज़रूर क्लिक करे and send all notification भी select करे इसे जब भी मैं new video डालूँगा जो मैं हर हफते Sunday को डालता हूँ तब आपको उसका notification आजाएगा वरना नहीं आएगा और आप video miss कर दो गए share कर इस video को facebook and whatsapp पे ताके हर इंसान massive actions की importance समझे जिसे वो भी आगे बढ़ेंगे और देश भी and finally thanks for watching